नमस्ते फ्रेंड्स मैं आज आपको फेस्बुक लाइव में आया हूँ आपको दो तीन चीज बात करने के लिए फर्स्ट फॉल आज बाई एलेक्शन था चार सीट्स में और मैं सबसे पहले जो जो ये एलेक्शन में जीते हैं बीजेपी से हो या कॉंग्रेस से हो मैं सब को कॉंग्रेशिलेशन बोलना चाहता हूँ most importantly democracy में कोई जीतेगा कोई हारेगा लेकिन elections में अच्छे तरीकी से contest हुआ और बाई एलेक्शन में एक trend रहता है पूरे दुनिया में पूरे इंडिया में कि जो भी power में है state में वही बाई एलेक्शन जीता है आपने ये 2013 में नलचर में देखा होगा आपने EDC में भी बाई एलेक्शन देखा था जहां में CPM जीत रहा था दो साल बाद IPFT और BJP जीते तो ये trend रहता है कि जो भी state में ruling में है वो बाई एलेक्शन जीता है लेकिन इस बार इस बार बहुत interesting चीज़ हुआ है आपने देखा होगा कि अगरतला से सुधी प्राइब बर्मन जीते हैं और बर्दवाली में जहां से हमारे निव चीफ मिनिस्टर मानिक बाबू वो लड़ रहे हैं उन्होंने जीत हासिल किया है और जुबराज नगर में बीजेपी जीती है क्योंकि वहां में जो sitting एमिरे थे वो CPM से थे लेकिन बाई एलेक्शन में बीजेपी जीते हैं सुर्मा का बारे मैं बात करना चाहता हूँ क्योंकि तीप्रा मौथा सुर्मा से लड़ा था सबसे पहले मैं अपने तीप्रा मौथा के leaders को, workers को, warriors को, TWF के warriors को और YTF के warriors को सबसे पहले मैं आपको congratulate करना चाहता हूँ क्या fight दिया आपने? आज से एक मेहने पहले किसी ने किसी ने तीप्रा मौथा को chance ही नहीं दिया था कि हम लोग election में candidate भी दे सकते हैं कि नहीं सब कह रहे थे कि तीप्रा मौथा candidate भी नहीं दिपाएगा सूर्मा से लेकिन हमने candidate दिया और आज ये एतिहासिक moment है historical है कि आज एक अंचुलेक पार्टी 20 seat के बहार लड़ा और लड़ने के बाद उन्होंने बीजीपी जो ruling government है उनको टक कर दिया और हम आज second position में आये हैं CPM हमसे 5000 वोट कम लिया है 4000 वोट उन्होंने हमसे कम लिया है हम आज almost 12000 वोट लेकर हम आज second position में आये हैं एक message हमारे तीप्रासा ने हमारे तीप्रा मौथा ने और हमारे त्रुप्रा के लोगों ने भेजा है कि एक अंचुलेक पार्टी 20 seat के बाहर भी candidate दे सकता है और सिर्फ नाम के लिए candidate नहीं दे रहा है हमने candidate दिया और वो candidate ने और पार्टी ने संगठन ने एक होकर हमने contest कि मैं आपको बोलना चाह रहा हूं कि आज difference सिर्फ 3-4,000 वोट का था और हमें अगर समय मिलता तो मैं आपको बोल सकता हूं कि हम ये seat जीत भी सकते थे लेकिन 6 मेने बाद फिर से election है और 6 मेने के बाद जब ये election होगा तो मैं आप सबको एक बाद बोलना चाह रहा हूं आज तीप्रा मौथा एक मेने में 12,000 वोट लेकर इतना सामने आया है और 6 मेने अगर हमने जमीन में हम रहे तो सूर्मा का seat भी तीप्रा मौथा ही जीतेगा ये मेरा आपको commitment है और मैं सूर्मा के YTF को TWF को और सब leaders को मौथा के सब leaders को बोलना चाहता हूं कि चिंता मत करो हमने एक अच्छा fight दिया और 6 मेने के बाद 12,000 को हम लोग 18,000 करके हम लोग वो seat जीतेंगे हम आधा रास्ता तक पहुँच चुके हैं अब हमें सिर्फ momentum नहीं छोड़ना है हमारा एक motivation रहना चाहिए और हमारा मनुबल रहना चाहिए दूसरा बात मैं अपने YTF के और TWF के और तिप्रा मौथा की लीडर्स को बोलना चाह रहा हूँ बहुत लोगों ने जो तिप्रा सा नहीं है, SEs हैं, हिंदिस्तानी हैं, चायबागान के हैं, आदिवासी हैं, मुसल्मान हैं उन्होंने हमें वोट किया, बिंगॉली से, उन्होंने मनिपूरी से, उन्होंने हमें वोट किया, आपका करतव्य है, आपका ड्यूटी है कि इनको प्रोटेक्शन दे, इनके संग आपको सुरक्षा दे क्योंकि छे महने बाद ये फिर से आएंगे और हमें वोट करेंगे और इस बार अगर हमने इनको प्रोटेक्शन दिया इनके साथ रहे तो डबल से जादा ये लोग आकर हमें वोट करेंगे क्योंकि ये भी हमारी संग है ये politics ये हमारा जो struggle है greater the plan का है किसी की community के खिलाफ नहीं है कोई भी धरम के खिलाफ नहीं है आखिर में मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूँ बहुत लोग ने मुझे phone किया दिल तूट गया है किसी का दुख है किसी को मैं जानता था कि ये सूर्मा का election आसान नहीं होगा लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि दो महने बाद village council election है अगर हमने अपना candidate नहीं दिया होता तो 14,000 तीप्रासा village council election में किसी और party को vote करता है हमने ये बार candidate दिया और ये हमारे तीप्रासा लोगों ने हमारे सूर्मा के जो लोग ने सबने मौथा को vote किया और अब village council election जब होगा तब वहां में हमारे ही लोग अब village council को capture करेंगे देखो हर election सिर्फ हारने या जीतने से उसका कोई मतलब नहीं होता है एक message जाना चाहिए और message हमने अपने opponent को जो हमारा विरोध करते उसके दिल में पहुचा है हमने उनके दिल के अंदर एक message भेजा है कि आप अब तिप्रा मौथा को हलका मत समझो क्योंकि सब लोग कह रहे थे बी सीट, बी सीट, बी सीट अब आप देखे तेलिया मुरा में क्या होता है अब आप देखे अमरपूर में क्या होता है अब आप देखे पानी सागर में क्या होता है सोना मुरा बक्सोनगर में क्या होता है धनपूर में क्या होता है माताबारी में क्या होता है महनपूर में क्या होता है मजलिशपूर में क्या होता आप देखे और जिस लोगों ने हमें वोट किया जो तीप्रासा नहीं है मैं उनको थैंक यू बोलना चाहता हूँ आपने मेरे उपर विश्वास किया आपने हमारे उपर विश्वास किया Thank you very much. आपने जो विश्वास हमें दिया है, वो विश्वास हम नहीं तोड़ेंगे. हम सबको प्यार करते हैं, सबको आदर करते हैं, हम अपना सम्विधानिक अधिकार मांग रहे हैं, आपका कोई भी अधिकार, आपका जमीन, आपका अधिकार हम चीनने का बात नहीं कर रहे ह जो लोग ये उल्टा प्रोपगेंडा करते हैं, वो नफरत की राजनिती करते हैं, हम जोडने का राजनिती करते हैं, तोडने का नहीं. आखिर में यहां में messages मैं देख रहा हूँ बहुत लोग बोल रहे कि दुख लग रहा है दुख की क्या बात है हमने fight किया है और हमने आज CPM और Trinamool को second और third position में रखा है सब लोग कहते थे कि तुपरा fourth position में आएगा second में शायद CPM आए third में Trinamool आए क्योंकि वो seat ST नहीं है लेकिन आज non ST seat में भी SC seat में भी हमने इतना अच्छा vote पाया है कि आप सब को टीप्रा मौथा को seriously लेना पड़ेगा और आप देख लो आने वाले एक मेहने में और लोग टीप्रा मौथा जोइन करेंगे आने वाले एक मेहने में मैं और जोर से काम करूँगा और अब तक सब लोग कह रहे थे अगर 20 seat टीप्रा मौथा जीतता है तो next government में टीप्रा मौथा का हाथ रहेगा भाई मैं 20 नहीं देख रहा हूँ, मैं 40 देख रहा हूँ, मैं 45 देख रहा हूँ और उसके लिए अब आपको सूर्मा में हमारे सब लोगों को जिसने वोट किया हमारे लिए मुस्लिम हो, चाबागान का वकर हो, आदिवासी हो, बिंगॉली हो, स्सी हो, मनिपूरी हो जिनोंने हमें वोट किया है, YTF, TWF, टीप्रा मौथा, आप उनको प्रोटेक्शन कीजिए, उनके साथ रहिए च्छे मेने बाद, मैं आपको बोल रहा हूँ, च्छे मेने बाद, आज जो हमने काम किया है, उससे तीन गुना जादा काम करूंगा उससे मैं दो गुना जादा समय दूंगा, और आप देखे, दो हजार तेईस में सूर्मा से, एक टीप्रा मौथा का कैंडिड जीतेगा जो नया MLA आया है, कॉंग्रेटुलेशन्स, अगला छे मेना आपके पास है, और उसके बाद, अगला पांच साल हमारे पास होगा Anyway, I would like to wish everyone, I would like to wish the Honourable Chief Minister Manik Shahaji for winning the election, I would like to congratulate Sudeep Rae Barman for getting re-elected, you fought a good battle and you have won And I would like to also congratulate the candidate from Jubrajnagar for having put up a great fight I also wish the lady who has won from Surma the very best And to अपना बाबुराम सत्नामी, बाबुराम आप पहले हो, जिसने तीप्रा मौथा के लिए fight किया है, लेकिन आप आखरी नहीं हो, और लोगों को भी हम chance देंगे और लोग भी fight करेंगे तीप्रा मौथा से, और और लोग भी next time जीतेंगे बेलाई बेलाई नहांबाई, धन्यवाद, थैंक यू तुरुपुरा, आपने हमारे उपर विश्वास किया थैंक यू तु आल दो पीपल फ्रूर्मा, आपने मेरे उपर विश्वास किया और आज हम 0 से 12,000 पहुंचे हैं, 12,000 से 18,000 वोट लेने के लिए हमें और अब 6 मेहना चाहिए और भगवान जानता है कि जब तीप्रा मौथा अपना mind make-up करता है, तो हमें कोई नहीं रुख सकता अगला 6 मेहना आपका, उसके बाद 5 साल हमारा बेलाईनों हमबाई, धन्यवाद, खुलूंका